तो अभी हमें ऑर्बिट्स के बारे में पढ़ना है। ऑर्बिट्स पढ़ने से पहले मैं एक छोटा सा की पॉइंट एग्जाम में कभी पूछा जा सकता है, मेंस में भी प्री में भी। काम कारमान रेखा एक्चुअली में एक काल्पनिक रेखा है जो समुद्र तल से 100 किलोमीटर ऊपर ऊपर मानी गई है। ऐसा माना जाता है कि अगर कोई भी देश है और उस देश के 100 किलोमीटर ऊपर तक जो है उस देश की सीमा मानी जाती है, लेकिन इस कारमान रेखा यानी 100 किलोमीटर से ऊपर की जो रेखा है काल्पनिक रेखा, उस पर किसी का कंट्रोल नहीं होता और वहाँ पे पृथ्वी का वायुमंडल ख़त्म हो जाता है और उसके बाद में स्पेस का ही स्थान शुरू हो जाता है। ठीक है, तो पृथ्वी के वायुमंडल कारमान रेखा, अब थोड़ा सा मैप एक छोटा सा इमेज के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ और फिर ऑर्बिट्स पे आते हैं। बस छोटा सा है पॉइंट ये। ये मान लीजिए हमारी पृथ्वी, ठीक है, इस पृथ्वी से हम 100 किलोमीटर ऊपर जाएं, इस 100 किलोमीटर ऊपर जाएं तो यहाँ पे एक काल्पनिक रेखा मानी गई है पूरे में, पूरी पृथ्वी के चारों तरफ, और इस रेखा का नाम दे दिया कारमान रेखा। बस इतना ध्यान रखना है। इससे ऊपर जो है वो अंतरिक्ष है, इससे नीचे जो है वो वायुमंडल है, ठीक है। और ये काल्पनिक रेखा है और इससे ऊपर किसी भी देश का कोई कंट्रोल नहीं रहता है। यहाँ पे ऊपर जो है, मान लीजिए इस जगह पे इंडिया वाला है और अगर कोई 100 किलोमीटर ऊपर अपना जहाज़ रखता है तो उस पर इंडिया अपना कोई कंट्रोल नहीं रख सकता, क्योंकि वो सबके लिए ओपन है 100 किलोमीटर ऊपर, उसके ऊपर किसी भी देश का कोई कंट्रोल नहीं होता है। तो ये होती है कारमान रेखा। अब हम देखते हैं ऑर्बिट्स। ऑर्बिट्स यानी कक्षाएं। ये जो हम सैटेलाइट भेजते हैं इन्हें कहाँ भेज रहे हैं? ये हमने सैटेलाइट भेजे हैं, इन्हें कौन सी जगह पे भेजा? तो सैटेलाइट मतलब उपग्रह जो चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। तो ऑर्बिट्स को अलग-अलग तरीके से बांटा जा सकता है, लेकिन उनकी दूरी के आधार पे हमें याद करना होता है। ये हमारी पृथ्वी, ठीक है, इस पृथ्वी से कम दूरी पे अगर रखा जाए और इस जगह पे कम दूरी पे ही अगर सैटेलाइट को रखा जाए तो उसे बोला जाता है लोअर अर्थ ऑर्बिट, यानी निम्न भूकक्षा। अगर कम दूरी पे, नीचे की दूरी पे तो निम्न भूकक्षा। और थोड़ा ऊपर जाते हैं तो मीडियम अर्थ ऑर्बिट, यानी मध्य भूकक्षा। तो अगर हमें यहाँ पे अगर जो है वो सैटेलाइट लगाते हैं तो ये हो गई अपनी मध्य भूकक्षा। और फिर और ऊपर जाते हैं और ये ऊपर जो जाना होता है ये छत्तीस हज़ार किलोमीटर के आसपास में होता है, छत्तीस हज़ार kilometre. LEO orbit normally 300 kilometre से जो है वो 2000 किलोमीटर तक जाता है, ठीक है। और अपना एम ई ओ मीडियम जो है वो पाँच हज़ार से दस हज़ार के आसपास में, थोड़ा ऊपर नीचे रेंज होता रहता है, बट इतना ध्यान रखें पाँच हज़ार दस के बीच में। और अगर छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊपर चल जाते हैं तो वहाँ होता है geo, geo earth orbit, okay. तो ये जो होता है वो बहुत ऊंचाई पे होता है।
तो इस तरीके से तीन ऑर्बिट होते हैं और इससे ऊपर जाने पे जो है वो अंतरिक्ष का जो है वो कचरा वगैरह रखना होता है, पटकना होता है, वो होता है, उसे जंक यार्ड ऑर्बिट कहते हैं या ग्रेवयार्ड ऑर्बिट कहते हैं या डिस्पोजल ऑर्बिट भी कहते हैं। इससे ऊपर जो है अगर किसी भी चीज़ को हमें कचड़े में डालना है तो इससे ऊपर पटकेंगे, लेकिन इससे ऊपर यूज भी नहीं हो पाता है सैटेलाइट्स का। तो छत्तीस सौ तक जियो होता है, उससे नीचे एम ई ओ होता है और उससे नीचे एल ई ओ होता है। तो ये तीनों जो है वो हम देखते हुए निम्न भूकक्षा एल ई ओ बोलेंगे, मध्य भूकक्षा एम ई ओ बोलेंगे और अगला जो होता है भूतुल्यकालिक जिसे हम जी ई ओ बोलेंगे, ठीक है, जी ओ भूतुल्यकालिक कक्षा, ठीक है। तो पहले वाले की निम्न भूकक्षा की जो है वो 160 से दो, 2000 किलोमीटर, अब 300 से भी बोलते हैं कुछ, कुछ 160 से बोलते हैं, तो कोई सा भी याद रख सकते हैं, दोनों में से कोई इश्यू नहीं है, ओके। 160 से 2000 किलोमीटर याद रख लें। और मध्य 5000 से 1000 किलोमीटर तक का। और ये जो निम्न भूकक्षा होती है इसे हम नॉर्मली ध्रुव पे ही लगाते हैं, ठीक है, और ये सूर्य तुल्यकालिक कक्षा होती है। अब देखिए ये क्या होता है, और इसका यूज जो होता है वो सुदूर सम, सुदूर संवेदी, सुदूर संवेदी सैटेलाइट होते हैं उनके लिए किया जाता है। अब पहली वाली हम देख रहे हैं निम्न भूकक्षा, ठीक है, निम्न भूकक्षा, ये हमारी पृथ्वी, ठीक है, आसानी से समझिए। पृथ्वी से हम अकॉर्डिंग टू हमारे जो नोट्स हमने बनाए हैं उसके हिसाब से 160 से 2000 <clears throat> इतनी किलोमीटर ऊंचाई तक जो है वो, वो हमारा एल ई ओ है, एल ई ओ। और यहाँ पे जितने भी हम जो सैटेलाइट भेजते हैं वो मोस्टली जो होते हैं वो सुदूर संवेदी होते हैं, सुदूर संवेदी। और सुदूर संवेदी का मतलब क्या है, ये इमेज लेते हैं, इनमें बहुत हाई क्वालिटी के कैमरा होते हैं, बहुत हाई क्वालिटी के कैमरा होते हैं। अब देखिए एक चीज़ आपको थोड़ा सा रिवाइज करनी होगी यहाँ पे कि हमारी पृथ्वी जो है वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, ठीक है, इस तरीके से हमारी पृथ्वी घूम रही है। यहाँ भूमध्य रेखा है, यहाँ पे हमारा ध्रुवीय रेखा है। तो हम जो नॉर्मली जब एल ई ओ में अपना सैटेलाइट भेजते हैं उसे हम ध्रुवों के ऊपर भेजते हैं, इस तरीके से वो सैटेलाइट है घूमता है ध्रुवों के ऊपर, ना कि भूमध्य रेखा के ऊपर। इसलिए इसे हम नॉर्मली ध्रुवीय, ध्रुवीय कक्षा भी बोल देते हैं, ठीक है। अगर हम इक्वेटर के ऊपर भेजते, इस इक्वेटर के ऊपर भेजते तो उसे इक्वेटोरियल कक्षा बोल देते। और अगर आप ध्यान से गौर से देखेंगे, मैं इसे थोड़ा सा और सही कर देता हूँ चीज़ों को रिमूव करके, ताकि आप रिवाइज कर सकें दोबारा से। Okay, let me remove it, okay, पूरा पश्चिम मिटा दिया। सो इस तरीके से ये घूम रहा है। <clears throat> ध्रुवों पे ऊपर की साइड में। सूर्य की अगर बात करें हम तो मान लीजिए कि सूर्य यहाँ पे है, ठीक है, सूर्य यहाँ पे और सूर्य अपना प्रकाश डाल रहा है। हमारी पृथ्वी पे दिन रात होते हैं, उसका कारण है कि हमारी पृथ्वी जो है वो घूर्णन कर रही है, ठीक है। इधर वाला हिस्से पे अंधेरा हो रहा होगा, इधर वाले पे उजाला हो रहा। लेकिन अगर आप देखें तो ये सैटेलाइट है ना, ये बाहर बाहर रहेगा हमेशा, और अगर आप देखेंगे तो इस पे 24 आवर्स जो है वो इस पे क्या होगा, रोशनी मिलती रहेगी, 24 आवर्स रोशनी मिलती रहेगी। इसलिए ये जो निम्न भूकक्षा वाला उपग्रह है, निम्न भूकक्षा वाला, इसे हम एक तो बोल दिया हमने ध्रुवीय कक्षा, और सूर्य की 24 घंटे रोशनी मिल रही है, ठीक है, इसलिए इसे हमने बोल दिया सूर्य तुल्यकालिक। सूर्य तुल्यकालिक, इस पे सूर्य की हमेशा जो है वो रोशनी मिल रही है, ठीक है। ये हो गया निम्न भूकक्षा। और इस पे किसका यूज किया जाता है नॉर्मली, कौन से सैटेलाइट भेजे जाते हैं? सुदूर संवेदी। सुदूर संवेदी इसलिए कि भाई पृथ्वी घूमती रहेगी तो एक लोकेशन पे जो यहाँ पे ये जो है ये बार बार में नई नई लोकेशंस के हमें फ़ोटो देता रहेगा, क्योंकि ये वाला पॉइंट जो है वो यहाँ पे कैमरे के नीचे आ गया तो इसका फ़ोटो मिल जाएगा, ये वाला थोड़ा घूम के बाद में आ जाएगा तब फोटो मिल जाएगा। तो सुदूर संवेदी यानी फ़ोटो लेने के लिए, इमेज लेने के लिए हम कौन से में भेजते हैं नॉर्मली? एलईओ में भेजा जाता है। ओके, पहला आपको समझ में आएगा। निम्न भूकक्षा में इसे ध्रुवीय कक्षा भी बोलते हैं, सूर्य तुल्यकालिक बोलते हैं, क्योंकि 24 घंटे इस पर रोशनी रहती है। ऊंचाई ये रही। और नॉर्मली हम किस तरीके की सैटेलाइट भेजते हैं? सुदूर संवेदी वाले जो फोटो लेकर लाएँ। मध्य भूकक्षा, अब मध्य भूकक्षा की बात करें, बाकी आपको क्लियर बात समझ में आ गई होगी कि 5000 से 1000 के बीच में जो है ऊंचाई पे अगर कोई जीपीएस हम भेजें, कोई भी सैटेलाइट हम भेजें, और इसका नॉर्मली यूज किया जाता है जीपीएस या नेविगेशन के लिए, नौवहन के लिए। ये जो हम मोबाइल में हम लोकेशन याद करते हैं ना, हमारा जीपीएस ऑन रखता है, लोकेशन भेज दी हमने इस तरीके। ये कहाँ पे डाले जाते हैं ज़्यादातर सैटेलाइट? ये भूमध्य मध्य भू भूकक्षा में डाले जाते हैं। और फिर एक होता है भूतुल्यकालिक, ये छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पे होते हैं, और यहाँ पे हम जो है वो नॉर्मली सैटेलाइट कम्युनिकेशन यूज करते हैं ना, टीवी वाला जो हम देखते हैं ना, टीवी पे जो भी टीवी चैनल देखते हैं, वो सारे सैटेलाइट जो हैं वो भूतुल्यकालिक कक्षा यानी छत्तीस हज़ार किलोमीटर के आसपास हैं। इसके भी अलग अलग डिवीजन है, अगर ध्यान नहीं दें तो भी चलेगा, ठीक है। लेकिन इनमें सैटेलाइट्स के नाम याद रखना चाहें तो भारत ने ज़्यादातर सैटेलाइट जो हैं वो भूतुल्यकालिक में डाले हुए हैं, अपना भूतुल्यकालिक वाले में ही डाले हुए हैं। लाइक इनसेट डाला है, जी सेट डाला है, I R N S, जो नेविगेशन का काम भूमध्य वाले में होता है वो भी हमने I R N S में डाला है, क्योंकि उससे भारत की जो है वो जो कैपेसिटी है वो सही रहे। उसके अलावा एजुकेशन से रिलेटेड बी सेट और मौसम विज्ञान से रिलेटेड मैट सेट भी जो है वो भूतुल्यकालिक में डाला गया। और उससे ऊपर जाने पे जो है वो ग्रेवयार्ड होता है, जहाँ पे जो है वो बचा हुआ माल है, कचरा है, वो अंतरिक्ष कचरे का समाधान किया जाता है। अब ये तो मैंने समझा दिया आपको कक्षाओं के बारे में। कक्षाएँ जो है वो तीन तरीके की बता दी और ये मैंने क्या बताई, किस तरीके से बताई, ऊंचाई के हिसाब से बताई है, एल्टीट्यूड कितनी ऊंचाई पे। पहली बताई मैंने एलईओ कम ऊंचाई वाली, ठीक है 160 से 2000 किलोमीटर की। दूसरी बताई मैंने एमईओ, ठीक है 5000 से 10000 किलोमीटर की, यहाँ पे नौ बहन वाले डाले जाते हैं। इधर वाले एलईओ में सुदूर संवेदी डाले जाते हैं, पोलर पे ही ज़्यादातर रखा जाता है, इसलिए इसे भूतुल्यकालिक कहा जाता है। कुछ एक सैटेलाइट को हम इक्वेटोरियल पर रख देते हैं, लेकिन वो जो है वो सूर्य तुल्यकालिक नहीं होंगे, वो केवल पोलर वाले जो हैं वो सूर्य तुल्यकालिक होंगे। रिमोट सेंसिंग, जासूसी, जलवायु परिवर्तन का पता चलता है उससे। और इंडिया के द्वारा जो भेजे गए हैं सूर्य अपना L E O M E L E O में अपना लोअर ऑर्बिट में I R S है, इंडियन रिमोट सेंसिंग वाला है। समुद्र का अध्ययन करने के लिए ओशन सेट भेजा गया है, कार्टोसेट भेजा गया है मैपिंग करने के लिए, मेगाट्रॉपिक्स भेजा गया है अपना जो बादल हैं उनका अध्ययन करने के लिए, रिसोर्ट सेट भेजा गया है अपना खनिजों का अध्ययन करने के लिए, इंडिया के द्वारा भेजे गए हैं जो सैटेलाइट हैं। एम ई ओ मध्य वाले, इसमें जी पी एस नॉर्मली, और इसकी जो ऊंचाई है वो पाँच हज़ार से पाँच हज़ार से दस हज़ार किलोमीटर के आसपास में होती है। ओके, उसके बाद में आगे बात करते हैं तीसरा वाला जो मैंने अभी बताया जियो स्टेशनरी या जीईओ, ठीक है, ये छत्तीस हज़ार ऑलमोस्ट छत्तीस हज़ार के आसपास है, वैसे पैंतीस हज़ार आठ सौ, बट उतना छत्तीस हज़ार याद रख लें तो भी चलेगा। इंडिया ने इनसेट जैसे इसमें डाले हुए हैं। और जीटीओ होता है एक, इससे 200 किलोमीटर नीचे होता है, छत्तीस हज़ार से 200 किलोमीटर नीचे, तो जियो स्टेशनरी से 200 किलोमीटर नीचे होता है जहाँ संचार उपग्रह डाले जाते हैं। तो जीटीओ का मतलब होता है geo station geo stationary transferring transforming orbit. उसमें क्या होता है, ऊपर नीचे किया जा सकता है, यहाँ पे डाला जा सकता है उसको या ऊपर नीचे लिया जा सकता है, बस इतना ध्यान रख लेना, वो काफ़ी है। और कक्षाओं को शेप के आधार पे भी अलग अलग बांटा जा सकता है, जैसे मिसाइलों को बांटा ना मैंने, उपयोग के आधार पे बांटा था, उनकी रेंज के आधार पे बांटा था, उसके अलावा विदेश से लिए गए या देसी हैं, इस तरीके से बांटा था। तो शेप के आधार पे भी बांटा जा सकता है, या तो वो बिल्कुल जो है वो पूरा का पूरा सेंटर बनाते हुए, पूरा का पूरा वृत्त बनाते हुए जा रहे हों सैटेलाइट, इस तरीके से घूम रहे हैं हर समय, ठीक है। एक होता है इलेप्टिकल, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से घूम रहे हो, तो ये तो ध्यान नहीं रखो तो भी चलेगा। और झुकाव के आधार पे, झुकाव के आधार पे तो आप पहले ही समझ सकते हैं, अगर सैटेलाइट को हम इक्वेटर के आधार उस पर घुमाएं, इक्वेटर के ऊपर, भूमध्य रेखा के ऊपर घुमाएं, तो उसे बोला जाता है इक्वेटोरियल ऑर्बिट। अगर हम उसे पोलर के ऊपर घुमाएं, जिसे हम सूर्य तुल्यकालिक भी कहते हैं, तो हो गया पोलर ऑर्बिट। और एक हमारी पृथ्वी आपको पता है साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो वो झुकी हुई है उसके ऊपर अगर घुमाएं तो उसे बोलते हैं इंक्लाइंड ऑर्बिट, यानी झुकाव ऑर्बिट। बट ये ध्यान नहीं रहे तो बस आपको ये तीन याद रख लेना, एलईओ जिसमें डेढ़ सौ से दो हज़ार, एम ई ओ पाँच हज़ार से दस हज़ार, जी ई ओ भूतुल्यकालिक, ठीक है, जिसमें छत्तीस हज़ार किलोमीटर है।
एलईओ में ध्रुवीय कक्षा बोलते हैं इसे, ठीक है। सूर्य तुल्यकालिक होते हैं क्योंकि वो ध्रुव के ऊपर ही ज़्यादातर भेजे जाते हैं और इसमें हम सुदूर संवेदी भेजते हैं। एमईओ में नेविगेशन यूज किया जाता है और भूतुल्यकालिक में जो है वो दूरसंचार या टीवी वाले जो हैं वो सैटेलाइट भेजे जाते हैं। ओके, इंडिया के द्वारा भेजे गए ये हैं। तो इस तरीके से आपको कक्षाएं समझ में आ गई होंगी। अब बात कर लेते हैं प्रणोदक। प्रणोदक जिसे बोलते हैं हम ईंधन, ईंधन को जलाना एक तरीके से। तो राकेट राकेट जो है वो संवेग संरक्षण के नियम पे काम करता है, क्रिया प्रतिक्रिया के नियम पे काम करता है। जब ईंधन को ऑक्सीकारक की उपस्थिति में जलाया जाता है तब दाबित गैसें नीचे की ओर उत्सर्जित होती हैं, इससे प्रक्षेपण यान ऊपर की ओर बल मिलता है। आप पहले भी वीडियो देख चुके हैं, उनमें आपको पता चल गया हो किस तरीके से। तो प्रणोदक का मतलब होता है ईंधन प्लस ऑक्सीजन, तभी जलेगा ना ईंधन जब उसके लिए ऑक्सीजन मिल जाएगा, बिना ऑक्सीजन के कोई भी ईंधन नहीं जल सकता है। तो दोनों ही आवश्यकता होती है रॉकेट के लिए। तो ये तीन प्रकार के होते हैं नॉर्मली, या तो ठोस प्रणोदक हो सकते हैं, या द्रव वाले, या क्रायोजेनिक, जो कि अभी बहुत नई टेक, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। तो इनमें क्या क्या चीज़ें होती हैं वो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। ठोस याद रखना पड़ेगा आपको। ठोस में ईंधन जो होता है एच टी पी बी होता है, हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटेडाइन होता है ठोस के अंदर, ठोस के अंदर ईंधन, और उसमें ऑक्सीकारक के रूप में अमोनियम परक्लोरेट को डाला जाता है। द्रव, द्रव में ईंधन जो होता है यू डब्ल्यू एम एच होता है, ठीक है, और ऑक्सीकारक होता है एन टू ओ फोर। याद करना चाहो तो याद कर सकते हो, नहीं भी रख पाओ तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, और क्रायोजेनिक में ईंधन जो होता है लिक्विड एच टू होता है और ऑक्सीकारक जो होता है लिक्विड ओ टू होता है। बहुत बहुत कम टेम्परेचर पे इन्हें स्टोर रखना होता है, तो ये बहुत बड़ी जो है वो कंडीशन है इस चीज़ के लिए। इसी को डेवलप करने के लिए इंडिया को काफ़ी टाइम लगा। रूस से शुरुआत में टेक्नोलॉजी लेनी पड़ी, फिर धीरे धीरे अपना डेवलप कर लिया। अब बात करते हैं प्रक्षेपण यान कौन कौन से यूज किए जाते हैं हमारे द्वारा। तो प्रक्षेपण यान जो सैटेलाइट को लेकर के जाता है ना, ये रॉकेट, ये इसको बोलते हैं प्रक्षेपण यान। इसी में ऊपर सैटेलाइट रखा होता है और ये ऊपर छोड़ के आता है। तो एक तो होते थे वो पुराने टाइम पे यूज किए जाते थे, एक होते हैं कि आज के टाइम पे यूज किए जाते हैं, एक है आने वाले फ्यूचर में यूज किए जाएंगे, हमारा इसरो जिसे बना रहा है। तो पुराने टाइम वाले में दो हैं, एस एल बी और ए एस एल बी। उसके अलावा शुरुआत में चेक करने के लिए साउंडिंग रॉकेट भी यूज किए गए थे। सबसे पहला जो हमारे इसरो के द्वारा भेजा गया था वो आर एच थ्री हंड्रेड था, शुरुआत में साउंडिंग रॉकेट के रूप में। ओके, तो ये तो याद नहीं रखना है कुछ भी, एस एल बी का ध्यान रखना है। एस एल बी 1979 से 87 तक एक्टिव रहा था, इसे सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल कहा जाता है। ए एस एल बी को ऑगमेंटेड या एडवांस सैटेलाइट लॉन्चिंग व्हीकल। इसका नेतृत्व जो है वो एस एल बी का ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा किया गया, उनके द्वारा ही ज़्यादातर ये डेवलप किए गए, ठीक है, एस एल बी वाले जो हैं। तो एक चीज़ याद रखना, डी आर डी ओ और इसरो एक दूसरे के साथ में मिलकर काम करते हैं, क्योंकि मैंने बताया ना मिसाइल टेक्नोलॉजी और इधर रॉकेट, रॉकेट ऊपर जाने वाले, ये दोनों ही एक तरीके से ही काम है। अगर ऊपर की साइड में अगर आपने वहाँ पे बॉम्ब रख लिया तो वो हो गया अपना मिसाइल, और अगर उसमें ऊपर सैटेलाइट रख दिया तो वो रॉकेट हो गया, ठीक है। तो इसमें चार प्रणोदक स्टेजेज होती हैं, चार स्टेजेज में, और इसमें टोटल ठोस ठोस प्रणोदक ही यूज किया गया था, ठोस प्रणोदक, ठीक है।
केवल और केवल ठोस यूज किया गया था इसमें। और ये 40 से 50 किलो ले जा सकता था, निम्न भूकक्षा में इसे स्थापित करने की क्षमता रखता था, 40-50 किलोग्राम का कुछ भी वजन का कोई भी भार हो। पहला इसका परीक्षण इस समय किया गया 1979 में, लेकिन फेल रहा। दूसरी बार 1980 में किया गया, सक्सेस रहा। और एस एल वी का शुरुआती सबसे इंपॉर्टेंट रहा। एस एल वी थ्री के द्वारा जो है वो रोहिणी सैटेलाइट को भेजा गया। रोहिणी की अलग से सीरीज चली पूरी की पूरी, उसमें जो भेजा गया था आर एस वन जो था एस एल वी थ्री के द्वारा भेजा गया था। भारत का पहला सैटेलाइट जो कि भारत के ही जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के द्वारा भेजा गया था। उसके बाद में ए एस एल वी में थोड़ा सा स्टेज बढ़ गई और ये ठोस ही स्टेज यूज की जा रही है, लेकिन चार की जगह पाँच हो गई हैं। अब भार थोड़ा अधिक ले जा सकते हैं, लेकिन एल ई ओ में ही ले जाके छोड़ेंगे, नीचे वाली में ही तीन हज़ार से दो हज़ार, तीन सौ से दो हज़ार तक के वाले क्षेत्र में रखेंगे। उसके बाद में स्ट्रेच रोहिणी सीरीज पूरी इसी के द्वारा भेजी गई और इसमें स्ट्रैप ऑन बूस्टर होते हैं। जब रॉकेट में आप देखते होंगे तो रॉकेट के साइड में आप देखते होंगे इस तरीके से, ये ओरिजिनली रॉकेट तो ये है, ये रॉकेट है, लेकिन इसकी सहायता के लिए ये बूस्टर हैं, ये बूस्टर लगे हुए हैं, ये बूस्टर हैं, ताकि शुरुआत में बहुत अधिक जो है वो स्पीड दी जा सके। तो यहाँ पे जो है वो टू स्ट्रैप ऑन बूस्टर होते थे। अब बात करें वर्तमान वाले, भारत का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे सफल जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है वो है P S L V, polar satellite launch vehicle. ठीक है, इसमें चार प्रणोदक होते हैं, शुरुआत में सॉलिड, फिर उसके बाद में लिक्विड, सॉलिड, लिक्विड, इस तरीके से। ये अपना जैसे रॉकेट हुआ, नीचे इसमें से धुआं निकलने वाला है, यहाँ सॉलिड ईंधन है, यहाँ पे लिक्विड ईंधन है, फिर सॉलिड ईंधन है, फिर लिक्विड ईंधन है, इस तरीके से चार इसमें प्रणोदक रहे। ओके, और जैसे आपने एस एल भी देखा उसमें चार सिर्फ और सिर्फ ठोस वाले थे, तो उसमें एस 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 इस तरीके से थे, और ऊपर यहाँ पे जो है वो अपना सैटेलाइट रखा जाता था। और लास्ट में जाते जाते ये एक स्टेज टू ख़त्म हुआ जैसे इसका ईंधन, तो ये स्टेज ऑटोमेटिक हट जाता था वहाँ से, दूसरे का ख़त्म हुआ तो दूसरा हट जाता था। इस तरीके से जाते जाते इसमें कुछ भी नहीं बचता था, सिर्फ सैटेलाइट बचता था लास्ट में। ओके, ये एस पी एस एल भी है जो वो एल ई ओ में भी सैटेलाइट को भेज सकता है, जी टी ओ यानी जी ई ओ में भी सैटेलाइट को भेज सकता है, और एम ई ओ में भी सैटेलाइट को भेज सकता है। ओके, तो ये खास बात रही पी एस एल वी की, और ये सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे इसरो के लिए, क्योंकि अब तक टोटल तिरपन बार लॉन्च किया गया और पचास बार सक्सेस रहा है। अगर आपने चंद्रयान वन सुना है, मिशन ऑन मार्स सुना है, नाविक यानी I R N S S सुना है, एस्ट्रोसेट सुना है, वो सब के सब जो है वो किसके द्वारा भेजे गए हैं, हमारे पी एस एल वी के द्वारा भेजे गए हैं, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ठीक है, तो उसके अलावा इसमें सिक्स स्ट्रैप ऑन बूस्टर होते हैं। इमेज अगर देखें तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो शायद यहाँ पे लगी हुई है नहीं हुई है, शायद इसमें है मेरे हिसाब से, क्योंकि इसमें दिख नहीं रहा। इसमें सिक्स स्टेप ऑन बूस्टर होते हैं, वन टू थ्री फोर इस तरीके से, और शायद दो उस साइड में भी होंगे। तो छः उसकी सहायता के लिए स्टेप ऑन बूस्टर होते हैं। एंड पीएसएलवी के भी दो भाग होते हैं, पीएसएलवी जी बोलते हैं एक को और पीएसएलवी एक्सएल बोलते हैं। एक्सएल में स्ट्रैप ऑन बूस्टर की जो क्षमता है वो बढ़ जाती है, पहले वाले में नौ टन होती है, दूसरे वाले में बारह टन होती है। तो जैसे क्षमता बढ़ जाएगी तो उसमें अधिक वजन लेने की पावर आ जाएगी। तो बड़े बड़े जो ऊंचाई पे भेजे जाएंगे जितने भी मिशन, उसमें P S L V XL use किया जाएगा। ओके, तो पहला हुआ पी एस एल वी जी, दूसरा हुआ P S L V XL. तो पी एस एल वी India का सबसे सफलतम है। उसके बाद में जी एस एल वी इंडिया ने जो है वो बना लिया है, इसे बोले जाएंगे जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। ये बहुत पावरफुल है, 2001 में बनाया। और पी एस एल वी का ध्यान रखना, उन्नीस सौ चौरानवे में जो है वो हमने पहला सफल प्रक्षेपण किया, उसके बाद में अब लगातार चल रहा है, 2021 आ गई, सबसे ज़्यादा इसी का यूज किया जा रहा है। आगे बात समझ में आपको किसका सबसे ज़्यादा यूज किया जा रहा है? P S L V, polar satellite launch vehicle. अब बात करते हैं जी एस एल वी। ये 2001 में हमने शुरुआत की। शुरुआत में इसका जी एस एल वी का मार्क बंद था, जो रूसी इंजन के बी डी की सहायता से चलता था। इसकी बाहर जो इतना ले जाने की क्षमता थी। फिर धीरे धीरे हमने पी एस एल वी खुद ने सीखा और स्वदेशी क्रायोजेनिक इंजन बनाया और G S L V mark two बना दिया उसका, ठीक है। और उसमें इंजन की जो क्षमता थी सी ई सात पॉइंट पाँच थी, जो थोड़ा बहुत ज़्यादा बाहर ले जा सकता था और जी टी ओ में या जी ई ओ में अपना सैटेलाइट लॉन्च कर सकता था। उसके बाद में अभी G S L V mark three जो है वो हमने बना लिया है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी पावर जो हमने काफ़ी बढ़ा दी है, बहुत ज़्यादा बाहर ले जा सकता है और जी टी ओ तक ले जा सकता है, जियो ट्रांसफॉर्मिंग ऑर्बिट तक ले जा सकता है ये अपना माल, ठीक है। तो जी एस एल वी सेकेंड के चौदह लॉन्च किए गए, आठ सफल रहे और इसी की सहायता से साउथ एशिया सैटेलाइट, अगर आपने सुना हो कुछ समय पहले, तो उस समय हमारे भारत ने एक साउथ एशिया सैटेलाइट या सार्क सैटेलाइट लॉन्च किया था, जो सभी पड़ोसी देशों की सहायता के लिए लॉन्च किया था और उसकी सहायता से उनका नेविगेशन सिस्टम जो है वो मजबूत किया जा सकता है। ओके, तो ये अपना जी एस एल वी है, आज के टाइम की टेक्नोलॉजी यूज की जा रही है इसमें। इसमें फोर स्ट्रैप ऑन बूस्टर होते हैं और क्रायोजेनिक तकनीक यूज की जाती है और जी टी ओ तक, जी ई ओ तक जो है वो अपना ये सैटेलाइट भेज सकता है। तो वर्तमान में कौन-कौन से यूज आ रहे हैं? पी एस एल वी और जी एस एल वी। सबसे महत्वपूर्ण जो है वो पी एस एल वी है, सबसे पावरफुल जो है वो जी एस एल वी है। अब इनमें क्या होता है, ये जितने भी रॉकेट भेजे जा रहे हैं हमारे द्वारा, ये रॉकेट ऊपर जाएंगे और ऊपर जाने के बाद में खुद नष्ट हो जाते हैं और सैटेलाइट को छोड़ देते हैं। लेकिन अब ये इतना मेहनत का काम किया, इतना बढ़िया रॉकेट बनाया और ऊपर जा जाके नष्ट हो गया, सिर्फ एक ही बार यूज में आया। अब क्या किया वैज्ञानिकों ने, बोला कि हम ऐसा करेंगे आगे आने वाले टाइम पे रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बनाएँगे, यानी ऊपर जाएगा और नष्ट नहीं होगा, बाद में उसे दोबारा से नीचे आने के लिए यूज भी लिया जाएगा। तो उसमें ईंधन जो जले जलेगा नहीं, उसके अलावा यहाँ पे कुछ ऐसे इंजन बनाए जाएँगे, रैम जेट और स्क्रैम जेट जो है वो उसका जो स्टेज है वो नष्ट नहीं होंगी। तो ये आने वाला फ्यूचर है R L V T D, reusable launch vehicle technical demonstration. Rocket का पुनः उपयोग किया जा सकता है। इससे बार बार में जो हम नया पी एस एल वी लाना पड़ता है, नया जी एस एल वी लाना पड़ता है, वो नहीं लाना पड़ेगा। एक बार बना लिया, भेज दिया, ऊपर से वापस ले आए, इस तरीके से हो जाएगा। और मानव स्पेस मिशन इसी से संभव है, क्योंकि अगर हमें मानव को मंगल पे भेजना है तो ऐसा यान होना चाहिए जो वहाँ तक ले जाए और वहाँ से वापस लेकर आए, तभी तो संभव हो पाएगा। इसलिए इंडिया ने 2016 में इसका सफल परीक्षण कर लिया, लेकिन अभी प्रोसेस उतनी डेवलप नहीं हुई है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपने सुना होगा, एलन मस्क, उनके द्वारा स्पेस एक्स प्राइवेट कंपनी बनाई, उसने फाल्कन नाइन नाइन करके जो है वो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बना दिया था और वो ऊपर जाके और फिर वापस बिल्कुल सॉफ्ट लैंडिंग करके आ जाओ। ऐसे ही एक अमेरिकन प्राइवेट कंपनी है, उसका नाम है ब्लू ओरिजिन्स, उसने भी न्यू शेफर्ड करके जो है वो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बना दिया। अब ये काफ़ी चीज़ें हो गई, आपको एक बार रिवाइज करनी होंगी। प्रक्षेपण यान जो आपके सैटेलाइट को ऊपर लेके जाएगा, लॉन्च व्हीकल, ओके। पुराने टाइम पे हम एस एल बी और A S L B use करते थे। एस एल बी की शुरुआत तो जो लीडिंग की थी, नेतृत्व किया था, वो ए पी जे अब्दुल कलाम ने किया था। एस एल बी जो है वो कम पावर के होते थे, यानी कम वजन लेके जाते थे और निम्न भूकक्षा में एल ई ओ में रखते थे। एल ई ओ सबसे नीचे, एम ई ओ उससे ऊपर और जी ई ओ सबसे ऊपर छत्तीस हज़ार किलोमीटर तक का। तो ये वाले एल ई ओ तक ले जाते थे। एस एल बी थ्री के द्वारा रोहिणी भेजा गया था। ए एस एल बी ये निम्न भूकक्षा के साथ में एम ई ओ तक भी थोड़ा बहुत भेजा सकते थे। और इसमें क्या है कि थोड़ा यहाँ पे चार स्टेज का यूज किया था, इसमें पांच स्टेज का, तो कोई खास अंतर नहीं आया। अब वर्तमान में जो उन्नीस सौ चौरानवे से यूज किया जा रहा है वो पी एस एल बी सबसे important polar satellite launch vehicle, okay. अपने इंडिया ने तिरपन बार सब इसका प्रक्षेपण किया है, पचास बार सक्सेस रहा है, मतलब विश्व का सबसे इंपॉर्टेंट सक्सेसफुल। और जिसमें चंद्रयान, मिशन ऑन मार्स, नाविक और एस्ट्रोसेट, ये सब जो है वो पी एस एल वी के द्वारा भेजे गए हैं। इसमें चार प्रणोदक होते हैं और छः स्ट्रॉपॉन बूस्टर होते हैं। इसके भी दो भाग होते हैं, पी एस एल वी जी और P S L V X L, ठीक है। ये ध्यान नहीं रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। और G S L V geosynchronous, शुरुआत में हमने इसे रूस की टेक्नोलॉजी से G S L V mark one use किया। उसके बाद में हमने खुद का क्रायोजेनिक इंजन बनाया जिसमें सी ई सात पॉइंट पाँच क्षमता वाला इंजन लगाया, तो वो मार्क टू रहा। और मार्क थ्री में सी ई ट्वेंटी क्षमता वाला लगाया। और इस तरीके से हम जो है वो जी टी ओ या जी ई ओ तक जो है वो अपने सैटेलाइट आसानी से भेज सकते हैं। और आने वाले टाइम पे reusable launch vehicle technical demonstration R L V T D, जिसका हमने परीक्षण कर लिया। अब यहाँ पे मैंने इमेज लगाए हुए हैं, इन इमेज से आपको रिवाइज करना है बहुत सारी चीज़ें, ओके।
पहली चीज़ आर्यभट्ट, भारत के द्वारा भेजा गया पहला सैटेलाइट, ठीक है। ये सैटेलाइट है, सैटेलाइट का जो रॉकेट नहीं है ये ऊपर जाके कुछ स्पेसिफिक काम किया आपने। तो ये किस किस सहायता से भेजा था हमने? रूस के रॉकेट पे भेजा था और रूस से ही भेजा था। ये दूसरा है रोहिणी। सबसे इंपॉर्टेंट बात, रोहिणी भारत के लोगों ने बनाया और इसे भेजा भी भारत के ही जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल था उसके द्वारा भेजा गया था। ये इमेज अगर देखें तो Rohini satellite launch vehicle three के द्वारा भेजा गया। ये है G S L V mark second, आप देख रहे हैं इमेज, बाकी वीडियो आपने देख ली होंगी। ये रोहिणी के ऊपर डाक टिकट जारी किया गया था एस एल वी थ्री के द्वारा रोहिणी। ये है अपना पी एस एल वी, सबसे महत्वपूर्ण, हाँ ये वाली इमेज है, इसमें आप देख सकते हैं सबसे महत्वपूर्ण जो है वो पी एस एल वी। आप देखिए ये इस तरीके से ऊपर इंडिया का है and P S L V C thirty five वाला है, ठीक है। अब पैंतीसवें नंबर पे भेजा गया होगा उस टाइप में, तो एक्सएल करके इसमें सिक्स स्ट्रॉप ऑन बूस्टर होते हैं, एक दो तीन चार और दो पीछे की साइड में दो के हुए हैं, दिख नहीं रहे हैं क्योंकि ये टू डी इमेज है, थ्री डी नहीं है। तो इसमें सिक्स स्ट्रैप ऑन बूस्टर होते हैं। ये हमारा सबसे सफलतम, सबसे सफलतम कितनी बार यूज किया अब तक? तिरपन बार में, और पचास बार सफल रहा। ये है अपना आर एल वी टी डी, ठीक है, रीयूजेबल, अभी थोड़ी देर पहले बनाया। भविष्य का, भविष्य का ये अपना सबसे इम्पोर्टेंट, ये जाएगा भी और वापस भी आ जाएगा। इसमें नॉर्मली रैमजेट इंजन यूजन की यूज किया जाता है, आगे आने वाले टाइम पे स्क्रैमजेट इंजन यूज किया जाएगा, रैमजेट एंड स्क्रैमजेट। अब इन वाले, ये वाले जो है ना, इनमें आपको धुआं कम दिखेगा, ये उतने ज़्यादा उस पर नहीं चलेंगे, इनके इंजन की पावर के आधार पे चलेंगे ये, ठीक है। ये जो है वो धुएं के आधार पे नहीं चलेंगे। एंड then ये है G S L V mark three, इसमें आप देख रहे पा रहे होंगे टू बूस्टर हैं G S L V mark three, okay. And कुछ और इमेज, ये इंडिया का क्रायोजेनिक इंजन जो है वो इसरो के द्वारा बनाया गया, और ये भी G S L V mark three है, ठीक है। यहाँ पे लिख रहा है मार्क थ्री, ये लिख रहा है, इसरो लिख रहा होगा, आपको दिख रहा होगा ISRO G S L V, G S L V mark three D two, ठीक है। ये अलग अलग नाम होते हैं अलग अलग परीक्षण के लिए। और किस तरीके से आप टीवी पे जो मूवी देखते हो वो किस तरीके से होता है, यहाँ पे मान लीजिए कि सोनी चैनल है, सोनी चैनल का यहाँ पे सर्वर है, सोनी चैनल जो है वो सर्वर के द्वारा अपना कोई मूवी, मान लीजिए कि कोई मूवी दिखा रहा है, वो सूर्यवंशम आपको मूवी दिखा रहा है, तो वो सेटेलाइट के लिए पूरा यहाँ पे उसने डाटा भेज दिया। ये analogue digital to analogue convert होके जाता है ऊपर, या सेटेलाइट में ट्रांसपोंडर होते हैं और रिसीवर और ट्रांसमीटर होते हैं, और फिर ये जो है वो वापस अपना डाटा आपके घर के डी टी एच है उस पर भेजेगा, और डी टी एच आपका रिसीव करेगा एनालॉग सिग्नल को, और फिर उसमें से सेट टॉप बॉक्स लगा होता है, वो सेट टॉप बॉक्स क्या करेगा, आपका डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट करेगा और आपके सामने सूर्यवंशम पिक्चर दिख जाएगी, जिसमें अमिताभ बच्चन खीर खाते हुए दिखेंगे आपको, ओके।
सैटेलाइट का उपयोग थोड़ी देर पहले बताया, दोबारा देखिए टीवी का, सैटेलाइट मोबाइल का, टेलीमेडिसिन, चिकित्सा में, शिक्षा में, खोज बचाव कार्य में, नेविगेशन में, मौसम पूर्वानुमान में। ये एप्लीकेशन जो है वो इसरो की वेबसाइट से लिए हैं। अभी थोड़ी देर पहले बाद में हम इसरो और भवम दोनों वेबसाइट को देखेंगे भी। Okay, satellite communication, telecommunication, medicine, education, satellite mobile satellite services, radio networking, village resource centre, विलेजों में जो है वो संसाधन खोज करने के लिए, satellite aided search and rescue, खोज बचाव कार्य के लिए, नेविगेशन के लिए, उसके अलावा न्यूज गैदरिंग के लिए, standard time and frequency signal के लिए, टीवी के लिए, ये इसरो की वेबसाइट से। उपग्रह के प्रकार, ऊपर जो भेजा जाता है वो ऊपर क्या काम करने वाला है उसके आधार पर उपग्रह होते हैं चार प्रकार के। या तो वो रिमोट सेंसिंग का काम करेगा, या दूर दूर से इमेज लेगा, या सेंस करेगा। सेंसर जो होते हैं सेंस करके देख के बताना कि यार इसमें कौन सा खनिज हो सकता है इस तरीके से, तो वो सेंस करेगा। तो या तो वो रिमोट सेंसिंग वाले हो सकते हैं, या कम्युनिकेशन के लिए यूज किए जाने वाले हो सकते हैं, या नौवहन यानी जी जीपीएस के लिए यूज किए जाने वाले हो सकते हैं, या स्पेस में मिशन भेजे जाने के लिए हो सकते हैं। ठीक है, तो ये चार प्रकार के होते हैं। अब समझ में तो आपको बार बार में आई चुकी है। दूर संवेदी से दूर के बारे में जानकारी प्राप्त होगी। ठीक है, किस तरीके से होगी, किस तरीके से होगी, एक बार और रिवाइज कर लेते हैं क्या हो सकता है उसमें। ओके, मान लीजिए कि यहाँ पे झारखंड का कोई जंगल है, ठीक है, झारखंड का जंगल जहाँ पे मनुष्य का जाना संभव नहीं है। हमने क्या किया, हमारी सैटेलाइट लगाए और ऊपर सैटेलाइट यहाँ पे लगा दिया, और सैटेलाइट में बहुत भयंकर वाला कैमरा लगा हुआ है, ठीक है, और इसमें सेंसर भी लगे हुए हैं। सेंसर क्या होते हैं, तरंगे भेजते हैं और उसके आधार पे अनुमान लगाते हैं, इंफ्रारेड तरंग। अब ये कैमरा क्या करेगा, इसकी पूरी की पूरी मैपिंग कर देगा। अगर यहाँ पे नक्सली मूवमेंट हो रहा है, नक्सली उन्होंने कुछ वो अपना टेंट लगाए हुए हैं, तो पूरा का पूरा रिमोट सेंसिंग हो गई, यहाँ पे पता चल गया कि यहाँ पे क्या हो रहा है। आगे बात समझ, सुदूर संवेदन, सुदूर के बारे में जानकारी प्राप्त करना, जहाँ पे आदमी पहुँच नहीं पा रहा है वहाँ पे भी सारी चीज़ें, तो इसे निम्न भूकक्षा में स्थापित किया जाता है सुदूर संवेदी को, कम दूरी पे। और मैंने पहले ही बता दिया था कि अगर पृथ्वी ये है तो सुदूर संवेदियों को हम जो है वो ध्रुवीय रूप में स्थापित करते हैं, ठीक है, ध्रुवीय कक्षा में स्थापित करते हैं और लोअर अर्थ ऑर्बिट में स्थापित करते हैं। ओके, एंड विभिन्न शक्तिशाली कैमरे लगे होते हैं। इसका यूज क्या होता है, मौसम पूर्वानुमान में, बादल के आधार पे, आपदा प्रबंधन में, शहरी नियोजन में। पहला कौन सा भेजा गया था हमारे द्वारा, पहला जो रिमोट सेंसिंग भेजा गया था वो 1988 में रूस की मदद से I R S one भेजा गया था। उस समय हमारी जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल तकनीकी थी उतनी अच्छी मजबूत नहीं थी, इसलिए हमने रूस की सहायता से भेजा था, क्योंकि सैटेलाइट बनाने में बहुत पैसा खर्च किया था, तो हम नहीं चाहते थे कि रोबो रॉकेट की कमी के कारण जो है वो सैटेलाइट ख़राब हो जाए। तो इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट भेजा गया था 1988 में। वर्तमान में तेरह सुदूर संवेदी उपग्रह जो है वो काम कर रहे हैं। आप उनमें से दो चार ध्यान रख लें तो देख लीजिए। समुद्र का अध्ययन करने के लिए ओशन सेट भेजा गया है, संसाधनों की अध्ययन करने के लिए रिसोर्स सेट भेजा गया है, मानचित्र करने के लिए कार्टोसेट भेजा गया है, इंडिया एंड फ्रांस की जॉइंट वेंचर के द्वारा मेगा ट्रॉपिक्स भेजा गया है अपने बादलों का अध्ययन करने के लिए। मौसम विज्ञान का अध्ययन करने के लिए मैंने बताया था, या तो मीटियोसेट बोलेंगे या कल्पना उसे बोल देते हैं। इसमें पाँच शक्तिशाली कैमरे लगे हुए हैं। यहाँ सैटेलाइट के कुछ फोटो हैं। सैटेलाइट में हमेशा आप देखेंगे ये जो लगे हुए हैं इस साइड में हर सैटेलाइट में मिलेंगे। ये सोलर प्लेट्स हैं जो इसे चलाने के लिए ज़रूरी होते हैं। ऊपर जाके तो ये फिर क्या होता है, सूर्य से ही रोशनी लेता रहता है। ये कार्टोसेट का फोटो है, इंडिया फर्स्ट एजुकेशनल एजुसेट, ठीक है, इसे बोलेंगे एजुसेट। ये जो है वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में घूम रहा है और एजुकेशन प्रोवाइड कराने के लिए यूज होता है। ओके, संचार उपग्रह ये जो होते हैं, ये जो होते हैं सबसे ऊपर ऊपर की जो कक्षा है जियो स्टेशनरी, वहाँ पे डाले जाते हैं छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पे, ताकि जो है वो स्थिति परिवर्तित नहीं हो और सारी चीज़ें एक समय प्रोवाइड होती रहें। तो इसका यूज दूरसंचार में, दूरस्थ शिक्षा में, टेलीमेडिसिन, टीवी, डीटीएच में पंद्रह काम में आ रहे हैं, जिनमें सबसे शुरुआत में इनसेट वन भी था और अभी और दूसरा एजुकेशन के लिए एजुसेट है। Then नौवहन उपग्रह के लिए किसी वस्तु की स्थिति ज्ञात करने के लिए, जीपीएस ज्ञात करने के लिए थ्री स्थिति अगर ज्ञात करनी होगी तो मिनिमम चार सैटेलाइट एक साथ में काम होने चाहिए। थ्री का मतलब अक्षांश, देशांतर और ऊंचाई अगर किसी वस्तु की पता चलना है तो मिनिमम चार आपको सैटेलाइट भेजने होंगे। संपूर्ण पृथ्वी पे अगर आपको जीपीएस सिस्टम लगाना है तो 24 सैटेलाइट मिनिमम होने चाहिए। सबसे पहला इंपॉर्टेंट अमेरिका के द्वारा भेजा गया जीपीएस है, जिसे आप जो है वो गूगल मैप में यूज करते हैं। तो ऐसे ही इंडिया के द्वारा भी भेजा गया है, जिसका नाम है नाविक, जिसे हम I R N S S बोलते हैं। तो जीपीएस यूएसए निर्मित है 1978 में से और उन्नीस सौ पचानवे तक लगातार इसमें 32 उपग्रह भेजे गए थे और 32 उपग्रह के बाद में ये कंप्लीट हो गए और आज भी यूज किया जाता है इसे। ओके, इसे नवस्टार भी कहा जाता है एंड ये यूएसए एयरफोर्स के द्वारा, एयरफोर्स के द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ऐसा ही फिर रूस ने बनाया ग्लोनास करके, ऐसा ही यूरोपियन यूनियन ने बनाया गैलीलियो करके, ऐसा ही चीन ने बनाया बाइडू करके। ये चारों जो हैं ये पूरे विश्व का मानचित्रीकरण कर सकते हैं। भारत ने जो बनाया है वो नाविक, ये इंडियन रीजनल है, ये पूरे विश्व का नहीं कर सकता है क्योंकि इसमें सिर्फ सात उपग्रह हैं। मैंने बोला आपको पूरे विश्व का लेने के लिए तो कम से कम चौबीस उपग्रह चाहिए, ठीक है। तो अभी ये भारत की सीमा से 1500 किलोमीटर की दूरी तक जो है वो लोकेशन डिसाइड कर सकता है। 1500 किलोमीटर दूरी, जैसे ये भारत है तो इससे 1500 किलोमीटर दूरी तक जो है वो लोकेशन डिसाइड, ये स्थिति पता कर सकता है। उसके अलावा भारत जो है वो गगन भेज रहा है, ठीक है, जीपीएस की सहायता के से, तो इसका फुल फॉर्म है गगन का, जीपीएस एडेड जियो एलिमेंटेड नेविगेशन, ठीक है। ये इसरो और airport airport authority of India के द्वारा भेजा जा रहा है गगन। ये जो वायुयान होते हैं उनको कंट्रोल करने में सहायता प्रदान करने के लिए होगा गगन, ठीक है। इसका नॉर्मल लोगों की यूज नहीं होगा। वायु परिवहन हेतु जीपीएस का सटीक उपयोग होता है। ओके, एंड then ये होता है अपना अंतरिक्ष मिशन। अगर आदमी को ऊपर भेजना है तो अंतरिक्ष मिशन होता है, तो इसमें नॉर्मली चार भाग होते हैं। एक तो फ्लाई बाई, अगर किसी भी पिंड के पास से आपको गुजारना है बस कि इसके पास होके हमारा सैटेलाइट निकल जाए तो उसे बोलते हैं fly by. Okay, messenger satellite Budh खोज के लिए नासा के द्वारा गुजारा गया था। एंड एक होता है ऑर्बिटर, ये क्या करता है, ऑर्बिटर क्या करेगा, किसी भी ग्रह के चारों तरफ जो है वो चक्कर लगाएगा। मान लीजिए मंगल ग्रह है तो इसके चारों तरफ जो है वो चक्कर लगाने के लिए जो होता है वो ऑर्बिटर होता है। हमारा जो चंद्रयान भेजा गया था वो ये ऑर्बिटर ही था। ओके, चंद्रयान टू भेजा गया था वो भी ऑर्बिटर ही था। मंगलयान भेजा है तो मंगल ग्रह के चारों तरफ चक्कर लगाने के लिए मंगलयान भेजा गया हमने। अब इसमें से ही सैटेलाइट में से ही एक लैंडर निकलता है और वो लैंडर निकल के नीचे जाता है, ठीक है, नीचे जाता है, यहाँ तक छोड़ने के लिए जाता है रोवर को, तो ये होता है लैंडर। और जैसे कि हमारा चंद्रयान टू था उसका लैंडर का नाम था विक्रम। ये हमने सैटेलाइट भेजा, इस सैटेलाइट में से ऑर्बिटर तो क्या है कि घूमता रहेगा, घूमने का काम करेगा। इस सैटेलाइट में से ही एक भाग निकलेगा, उसका नाम है लैंडर, ठीक है। ये लैंडर जाएगा नीचे, इस पर कैसे भी करके सॉफ्ट लैंडिंग कराएगा आसानी से, और फिर उसके बाद में से उस लैंडर के अंदर से निकलेगा रोवर, ठीक है। वो रोवर जो है वो इस पर चलेगा और इस पर चल चल के इसकी भूमि का, मिट्टी का, वायु का, जल का, सबका अध्ययन करेगा, वो होता है रोवर। ओके, तो इसके चार होते हैं। फ्लाई बाई अगर किसी के पास से गुजार दो, ऑर्बिटर चारों ओर घुमा घुमा के चेक कर लो, लैंडर इससे आप नीचे वहाँ पे पहुँचाओगे, सॉफ्ट लैंडिंग करेंगे। तो इनसाइट जो है वो नासा के द्वारा भेजा गया लैंडर था। रोवर वहाँ पे खोज करेगा, तो क्यूरियोसिटी नासा के द्वारा भेजा गया और प्रज्ञान जो था वो हमारे इंडिया के द्वारा भेजा गया था, लेकिन वो सफल नहीं हो पाया क्योंकि विक्रम लैंडर से हमारा कनेक्शन टूट गया था। तो ये हुए उपग्रह के प्रकार। ओके, उपग्रह के प्रकार ये हो गए। एंड फिर उसके बाद में हमें देखना है कुछ इंपॉर्टेंट मिशंस हमारे। अब वैसे तो सारी चीज़ें मैं याद करा चुका हूँ, अब देख लीजिए रिवाइज के रूप में। सबसे इंपॉर्टेंट मिशन में से पहला हम लेते हैं चंद्रयान। 2008 में हमने शुरुआत की कि हम चंद्रयान के पास में भेजेंगे, ठीक है। चंद्रयान मतलब हमारी ये पृथ्वी, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी और ये हमारा उपग्रह चंद्रमा, ठीक है, यहाँ एक चंद्रमा। हमने क्या प्लान किया कि 2008 में हम अपना सैटेलाइट भेजेंगे और वो सैटेलाइट क्या करेगा, इसके चारों तरफ चक्कर लगाएगा चंद्रमा के, ठीक है। तो इसका नाम क्या दिया हमने, चंद्रयान। ये 2008 में भेजा है हमने। P S L V XL बताया मैंने, satellite launch vehicle, polar satellite launch vehicle के दो पार्ट बताए, तो उसमें एक्सएल था, उसका भी वर्जन कौन सा था, सी इलेवन, ठीक है। मोबाइल के वर्जन आते हैं, आईफोन 11, आईफोन 12, आईफोन 13, ऐसे ही पी एस एल वी के भाई एक बार जो जाए जाएगा उसके बाद नष्ट हो गया, अब तो नया बनाना पड़ेगा। ओके, तो P S L V XL C eleven की सहायता से हमने चंद्रयान को भेजा। इसका कार्य क्या था, चंद्रमा पे जल की खोज करना, और रियलिटी में इसने चंद्रमा पे जल की खोज करके बताई। तो अगर पूछा जाए कि चंद्रमा पे जल की खोज किसने की, तो वो चंद्रयान के द्वारा की गई थी। और अपोलो मिशन जो यूएसए के द्वारा भेजा गया था उसकी सहायता करना। 2009 में इसके संपर्क टूट गया था, बाकी इसने अपना काम कर दिया था। तो ये है अपना पहला मिशन चंद्रयान वन। ओके, उसके अलावा अब बात करते हैं चंद्रयान टू, ये हमने 2019 में भेजा था। ये सतीश धवन स्पेस सेंटर से भेजा गया था श्री हरिकोटा से। और कौन सा इसमें यूज किया गया launch vehicle? G S L V mark three. ध्यान रखना जी एस एल वी पहले वाले में कौन सा यूज किया था? P S L V X L, और यहाँ पे G S L V mark three. इसका उद्देश्य क्या है? चंद्रमा की सतह का नक्शा डिजाइन करना, डायरेक्टली नक्शा डिजाइन कर रहे हैं। ऊपर खनिजों का पता लगाना, पानी की उपस्थिति का दोबारा से पूरा फाइनल प्रूफ दे देना। ओके, इसके तीन भाग थे। ऑर्बिटर जो है वो बाहर बाहर घूमेगा, चंद्रमा के चारों ओर चक्कर लगाएगा, इसमें आठ पेलोड थे। विक्रम लैंडर ये चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पे, ये भी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट कि हम जो चाह रहे थे वो दक्षिणी ध्रुव पे लैंडिंग कराने वाले थे। पूरे विश्व में अभी तक किसी ने दक्षिणी ध्रुव पे लैंडिंग नहीं की है चंद्रमा की। जैसे ये चंद्रमा है तो कोई लोग उत्तरी ध्रुव पे चले गए, लेकिन दक्षिणी ध्रुव पे जो है वो किसी ने लैंडिंग नहीं कराई थी। हमारा प्लान था कि दक्षिणी ध्रुव पे लैंडिंग कराएंगे। फिर उसके बाद में प्रज्ञान रोवर जो है वो सतह पर अनुसंधान करेगा, उसमें दो पेलोड थे। तो इसके प्रमुख पेलोड नाम बिल्कुल भी ध्यान ध्यान नहीं रखना है, कोई भी ज़रूरत नहीं है। कैमरा वगैरह होते हैं उसमें एंड इंफ्रारेड तरंगों से अनुमान लगाया जाता है, ठीक है। एक तरीके से रोबोट्स वगैरह होते हैं इसमें। ओके, ये है हमारा जो G S L V mark three है, जिसके द्वारा इसे भेजा गया था चंद्रयान टू को 2019 में। अब ऑर्बिटर वाला जो है वो तो काम कर रहा है अभी भी, ये वाला हिस्सा जो है वो काम कर रहा है, लेकिन ये विक्रम लैंडर से जो है वो कनेक्शन टूट गया था हमारा। अगर विक्रम लैंडर से कनेक्शन नहीं टूटता तो हमें पता चलता रहता ना आगे क्या होने वाला है, क्योंकि हमारा कनेक्ट होना जरूरी है। मे भी हो सकता है विक्रम लैंडर सॉफ्टली चला गया हो वहाँ पे, आराम से उसने वहाँ पे सतह पे जो है वो प्रज्ञान रोवर को छोड़ दिया हो और प्रज्ञान रोवर अपना काम कर रहा हो। बट अब जब हमें कनेक्शन ही नहीं है तो फिर हमारा उससे सोचने से भी क्या मतलब है, ठीक है। कनेक्शन होना जरूरी है। मिशन के अंतिम क्षणों में विक्रम लैंडर से संपर्क टूट गया, ऑर्बिटर अगले सात साल तक काम रहेगा। ओके, चंद्रयान थ्री का हमारा प्लान है 2025 में भेजा जाएगा और ये अपना मानव मिशन होगा कि किसी इंसान को जो है 2025 तो नहीं 2030 तक जाएगा, क्योंकि अगर दो चंद्रयान टू सफल हो जाता ना तो 2025 तक भेज देते, लेकिन अभी चंद्रयान टू सफल नहीं हो पाया तो, तो पहले टू वाली प्रोसेस दोबारा करने की कोशिश करेंगे, फिर उसके बाद में री लॉन्च व्हीकल जो है वो डेवलप हो चुका होगा हमारा, अच्छी स्टेज में आ गया, तो हम मनुष्य को चंद्रमा पे भेजेंगे। ओके, और चंद्रमा पे पहला जो मनुष्य पहुंचा था वो कौन था? वो नील आर्मस्ट्रॉन्ग था, और स्पेस यानी अंतरिक्ष में जाने वाला यूरी गागरिन था। अब बात करते हैं मंगलयान की। मंगलयान हमने 5 नवंबर 2013 को भेजा था पीएसएलवी, मैंने बताया ना पीएसएलवी सबसे इंपॉर्टेंट, पीएसएलवी का वर्जन सी ट्वेंटी फाइव की सहायता से। तो 5 नवंबर से 30 नवंबर तक पृथ्वी की कक्षा में रहा वो, 1 दिसंबर से और 24 सितंबर तक वो सूर्य की कक्षा में रहा, और 24 सितंबर से उसने मंगल की कक्षा में भ्रमण करना शुरू कर दिया। और ये पहली खास बात कि इसरो पहली बार में सफल हो गया मंगल के चारों तरफ चक्कर लगाने वाला ऑर्बिटर भेजने वाला। ये आप समझिए, ये हमारा सूर्य ये हमारी पृथ्वी, ठीक है, और ये हमारा मंगल, ये मंगल, ठीक है, ये मंगल। हमने क्या किया, पाँच नवंबर को लॉन्च किया। हमने क्या किया, हमने अब पहले मैं बोल रहा था ना कि दो तरीके से हो सकता है प्रक्षेपण, उसके आकार के आधार पे। जैसे ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, इस पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है सेंटर के, वो, बिल्कुल, आ, बिल्कुल इस तरीके से वृत्ताकार यानी सर्किल। तो एक तो ये हो गया। एक चक्कर दूसरा और बताया था मैंने, वो इस तरीके से बताया था, इलिप्टिकल सर्किल इस तरीके से बताया था। तो हमने इसे इलिप्टिकल पाथ पे भेजा, तो इस तरीके से इसने शुरू किया, ऐसे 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 बढ़ता गया बढ़ता गया। पाँच नवंबर से तीस नवंबर तक तो पृथ्वी के चक्कर लगाता रहा। फिर जैसे ही तीस नवंबर को आया, हमने उसकी डायरेक्शन सूर्य के चारों तरफ कर दी, बोले जाओ तुम सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाओ, ठीक है। फिर वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने लग गया इस तरीके से। तो उसने पाँच नवंबर से तीस नवंबर तक जो है वो किसके चारों तरफ चक्कर लगाए, पृथ्वी के। शुरुआत में उसने किसके चारों तरफ चक्कर लगाए, पृथ्वी के, पाँच नवंबर से तीस नवंबर तक। और तीस नवंबर के बाद में उसने सूर्य के चक्कर लगाना शुरू किया। अब सूर्य का चक्कर लगाना बहुत बड़ी बात होती है, उसमें टाइम लगता है। तो उसने एक साल तक सूर्य का चक्कर लगाया 24 सितंबर 2014 तक। फिर हमने क्या किया, उसे सूर्य की कक्षा में से भ्रमित करते हुए उसे डायरेक्टली जो है वो मंगल कक्षा में प्रोजेक्ट कर दिया, मंगल की साइड में पहुंचा दिया। अब ये मंगल है, अब इस मंगल के पास में पहुंचा दिया हमने 24 सितंबर 2000 जो है वो 14 को। तो यहाँ से निकल के ये जो है वो मंगल की कक्षा में पहुँच गया और फिर अब मंगल की कक्षा में चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, ठीक है। मंगल सूर्य के चक्कर लगाता है, ये तो आपको पता है, मंगल भी सूर्य के चक्कर लगाता है। तो अब ये मंगलयान जो है वो मंगल की कक्षा में चक्कर लगा रहा है। और ये खास बात ये है, ये इमेज उसी के द्वारा भेजा गया है। ये पैसे पे अगर आप देख रहे हो तो ये पैसे पे मंगलयान का फोटो छापा गया है। नए नोट्स जो आए थे उनमें मंगलयान का फोटो था। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी कि भारत पहली बार में ही सफल हो गया, विश्व में कोई भी सफल नहीं हुआ। और वहाँ पहुँचने वाला भारत जो है मंगल के चारों तरफ चक्कर लगाने, अभी मंगल की सतह पे हम नहीं पहुँचे, सतह पे नेक्स्ट टाइम ट्राई कर लेंगे, ठीक है, लेकिन हम उसके चारों तरफ पहुँच गए ना, वो भी बड़ी बात है। तो रू अमेरिका, रूस और यूरोपियन एजेंसी, चीन ने भी अभी तक नहीं लगाया वहाँ पे, ओके। तो चौथे देश हम बन गए थे। और ये इस तरीके से रहा, पहले उसने पृथ्वी की कक्षा के चक्कर लगाए, फिर उसने सूर्य के करीब करीब एक साल चक्कर लगाए, फिर उसके बाद में फिर उस जो है वो, वो चला गया मंगल की कक्षा में, ओके। लागत जो रही साढ़े चार सौ करोड़, बहुत कम लागत में हमने ये सब सफल कर दिया था। तो इस पे पेलोड जो थे कौन-कौन से इसके पास में हथियार थे जो वहाँ पे सेंसर करेंगे, मार्स कलर कैमरा था वहाँ पे, मीथेन सेंसर फॉर मार्स था, थर्मल इंफ्रारेड था। तो सेंसर है, इंफ्रारेड है और कैमरा है, जो भी चाहिए वो होते हैं। और यहाँ ये जो है वो क्या है, ये सोलर पैनल है ताकि ये घूमता रहे उसके चारों तरफ। तो इसमें अंदर जो है वो मेन पेलोड था और कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे एंटीना भी होता है ताकि हमारी कनेक्टिविटी तो होनी चाहिए। अब यहाँ पे चित्र लेगा, अगर कोई इमेज लेगा तो हमारे पास तो आना चाहिए, तो हम उसके इस एंटीना के द्वारा अभी भी कनेक्ट रखते हैं उससे।
और हमारे पास में इमेज आते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट इंडिया के द्वारा Indian regional navigation satellite system launch किया गया, जिसे हम नाविक के नाम से भी जानते हैं और जीपीएस ऑफ इंडिया कहा जाता है। इसमें टोटल सात सैटेलाइट, मैंने बताया टोटल वर्ल्ड का लेना है तो चौबीस चाहिए, जीपीएस में तो बत्तीस हैं, लेकिन इंडिया वाले में सात हैं, जिसमें तीन जियो स्टेशनरी हैं और चार जियो सिंक्रोनस हैं। स्टेशनरी और सिंक्रोनस में क्या अंतर है, थोड़ा सा आप दोबारा से रिवाइज कर लेता हूं मैं। स्टेशनरी में इस तरीके से पृथ्वी के चारों तरफ और छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पे घूमता है, तो स्थिति जो है वो बिल्कुल बराबर दिखती है। जो स्पीड हमारी पृथ्वी की है, पृथ्वी भी तो घूम रही है, पृथ्वी की जो स्पीड है वही स्पीड जो होती है वो सैटेलाइट की होती है और एक लोकेशन पे ही रहता है। जियो सिंक्रोनस में क्या होता है, ये भूमध्य रेखा की बजाय थोड़ा सा टिल्टेड होता है, बस थोड़ा सा घुमा हुआ होता है, बाकी लगता बराबर स्थिति में, ज़्यादा अंतर नहीं होता है, थोड़ा सा तेईस डिग्री अंतर का रहता है। तो तीन जियो स्टेशनरी और चार सिंक्रोनस हैं। और इसमें जो अंतिम जो भेजा गया था वो बारह अप्रैल, क्योंकि सात सैटेलाइट भेजे गए थे, एक से काम थोड़ी चल रहा है, तो एक दो तीन साल दो साल के अंतर में गैप में भेजे गए थे। टोटल खर्चा जो है चौदह सौ करोड़ रुपए का आ गया था। तो अंतिम जो भेजा गया था दो हज़ार अठारह में अप्रैल में I R N S one L भेजा गया था पी एस एल वी के द्वारा। मैंने बोला पी एस एल वी सबसे इंपॉर्टेंट है, पी एस एल वी के द्वारा। इसके दो उपयोग हैं, एक तो है स्टैंडर्ड पोजिशनिंग सिस्टम, हम भी यूज कर सकते हैं, अभी थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा भुवन, ठीक है, आप मैप देख सकते हो उसमें। और एक होता है रेस्ट्रिक्टेड, इसके पास में इतनी हाई क्वालिटी के कैमरा है कि आदमी कुछ खाना खा रहा है ऊपर छत पे बैठ के तो उस खाने में क्या है ये भी बता सकता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। तो उसको सिर्फ और सिर्फ आर्मी यूज के लिए दिया गया है। अगर आर्मी को अपना मूवमेंट करना है, किसी दूसरे देश पे अटैक करना है या एयर स्ट्राइक करनी है या सर्जिकल स्ट्राइक करनी है, तो पहले सबसे ज़्यादा यूज किया जाएगा I R N S S का। इसकी भी कहानी ये है कि इंडिया जब करगिल वार चल रहा था तो इंडिया ने अमेरिका से बोला था कि आप जीपीएस का बिल्कुल प्रिसाइज सारी सिस्टम हमें दे दीजिए ताकि हम वहाँ लोकेशन पे देख सकें क्या हो सकता है। तो जीपीएस ने मना कर दिया, जीपीएस वालों ने मना कर दिया, यूएसए वालों ने, तो इंडिया ने सोचा यार खुद का भी बनाना पड़ेगा ताकि क्या पता कल को क्या हो, तो इसलिए इंडिया ने रेस्ट्रिक्टेड सर्विस आर्मी पर्पज के लिए रखी हुई है, बाकी हमारे लिए स्टैंडर्ड पोजिशनिंग सर्विसेज दी हुई हैं। ये इसमें कुल सात हैं, तीन जो हैं वो अपने जियो स्टेशनरी हैं और चार जो हैं वो जियो सिंक्रोनस हैं, ठीक है। ये star sensor, propellant tank, solar panel ये इसमें है, बट ये पढ़े नहीं तो भी चलेगा। और इसमें कुल मिला के हमारे भारत से 1500 किलोमीटर बाहर तक जो है वो हम लोकेशन देख सकते हैं। इवन if हमें यहाँ इराक में कौन व्यक्ति ऊपर छत पे बैठ के क्या खाना खा रहा है ये भी हम देख सकते हैं, ओके। और अगर आप पाकिस्तान में कुछ हमें सर्जिकल स्ट्राइक करनी है तो कहाँ आतंकवादी ठिकाने हो सकते हैं वो सब चेक करके ही किया जाता है, विदाउट ऐसे नहीं करते हैं। उसके अलावा एक एस्ट्रोसैट है, 2015 में भेजा गया। एस्ट्रोसैट खगोलीय वेधशाला है, टेलीस्कोप है एक तरीके से, यहाँ ऊपर गया और इसने अपना टेलीस्कोप खोल दिया और टेलीस्कोप से ब्रह्मांड को देख रहा है और सारा डाटा हमारे पास भेज रहा है नीचे। इसमें multi wavelength space telescope use किया गया है, पराबैंगनी किरणें और एक्स किरणों का अध्ययन कर रहा है, ये ब्रह्मांड का अध्ययन कर रहा है P S L V C thirty के माध्यम से। और हबल टेलीस्कोप जो है वो नासा के द्वारा भेजा गया था। और इंडिया का कौन सा है? एस्ट्रोस्टैट। आदित्य हमारा आने वाले फ्यूचर का मिशन है, भविष्य में प्लान्ड है कि पी एस एल वी सी पचपन की सहायता से हम आदित्य को भेजेंगे और उसमें क्या करेंगे, सूर्य के बाहरी परत कोरोना का अध्ययन करने की कोशिश करेंगे और ये लैग्रेंजियन पॉइंट तक भेजा जाएगा। लैग्रेंजियन पॉइंट क्या होगा, देखो हम आदित्य भेजने वाले हैं और आदित्य का मतलब, आदित्य वैसे भी अगर हिंदी के पर्यायवाची देखें तो सूर्य होता है, ये हमारा पृथ्वी, ठीक है, ओके। उसके बाद में यहाँ पे हम बोलें तो जैसे ये सूर्य, ठीक है, ये सूर्य, हम नॉर्मली सैटेलाइट जो भेजते हैं वो या तो एल ई ओ में भेजते हैं या एम ई ओ में भेजते हैं या जी ई ओ में भेजते हैं। उसके बाद में हम कहाँ भेजते हैं, मिशन के रूप में भेजते हैं, या तो मंगलयान पे भेजेंगे, ठीक है, मंगलयान पे भेजेंगे या चंद्र चंद्रयान पे भेजेंगे, ठीक है, इस तरीके से भेजते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक ऐसा सैटेलाइट भेजेंगे जो सूर्य और पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण जहाँ खत्म हो जाता है उसे लैग्रेंजियन पॉइंट बोला जाता है, ठीक है, इस पॉइंट पे भेजेंगे और ये सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाएगा, ठीक है। इससे पहले मंगल वाला भी जो था वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा के गया था, तो ये लैग्रेंजियन पॉइंट पे स्थायी रहेगा ऑर्बिट, ऑर्बिट के रूप में, और ये सूर्य की जो कोरोना परत होती है ऊपर की साइड में उसका अध्ययन करेगा आदित्य। ये आने वाले टाइम पे जो है वो यूज किया जाएगा और ये G S L V mark three के द्वारा प्रक्षेपित होगा। अच्छा, पी एस एल वी के द्वारा नहीं होगा ये, ओके, जी एस एल वी के द्वारा, क्योंकि पी एस एल वी नहीं भेज सकता इतने ऊंचाई पे, तो G S L V mark three के द्वारा प्रक्षेपित होगा। गगनयान मिशन ये हमारा जो है मिशन है ये प्लान्ड है, तो मानव में स्पेस में जो है मानव को भेजना है, स्पेस में मानव को भेजना है, मानव अंतरिक्ष यान, ये फ्यूचर का प्लान था 2023 का और शायद ये 2023 या 24 में हो जाएगा क्योंकि थोड़ा बहुत गड़बड़ हो चुका है और कोरोना के कारण और बाकी सब असफलताओं के कारण। बजट 1000 करोड़ था, 300 किलोमीटर की ऊंचाई पे मनुष्य को भेजा जाएगा, स्पेस स्टेशन बनाया जाएगा, ठीक है, ये अपना गगनयान मिशन रहेगा। That's control. ये कुछ देखें तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन विश्व की पांच एजेंसियों के द्वारा, नासा यूएसए की है, रूस की का नाम क्या है, रूस वाली एजेंसी का नाम है रॉसकॉस्मोस, ध्यान रखना रूस वाली का। जापान वाली एजेंसी का नाम है जाक्सा, काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है। कनाडा की की कनाडा एजेंसी एंड एजेंसी और यूरोप वाली यूरोपियन एजेंसी। इन पांच ने मिलकर के ये बहुत बड़ी आकृति, ये छोटा मोटा नहीं है, ये बहुत बड़ा है, ठीक है। इसमें लोग रहते हैं, घर बने हुए हैं इस तरीके से, और अंतरिक्ष में रहते हैं या जीरो ग्रेविटी होते हैं। आपने कहा बहुत सारी मूवी देखी होंगी। और ये 400 किलोमीटर ऊपर है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रक्षेपित किया गया। ये क्या है कि ऊपर की साइड से देखते रहते हैं और अध्ययन करते रहते हैं, ओके।
पाँच स्पेस एजेंसियों के द्वारा। इसके भी दो भाग हैं, क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानवे में भेजा गया और देखिए आप अमेरिका और रूस जो बहुत लंबे टाइम से लड़ रहे थे वो दोनों ने मिलकर के भेजा है। तो फिर उन्होंने बोला कि हमारे और तुम्हारे थोड़े से अलग अलग रहेंगे, हम अपना अध्ययन अलग करेंगे, तुम अमेरिका वाले अध्ययन करेंगे। ओके, तो ये इंटरनेशनल स्पेस एजेंसी 400 किलोमीटर ऊंचाई पे है, पाँच लोगों के द्वारा। जापान वाली का ध्यान रख लेना जाक्सा है, और रूस वाली का रॉस कॉस्मोस है। उसके अलावा जूनो नासा के द्वारा भेजा गया बृहस्पति के लिए अध्ययन के लिए, नासा के द्वारा प्लूटो का अध्ययन करने के लिए न्यू होरिजन भेजा गया था। ओके, और अगर बात करें तो अंतरिक्ष में जाने वाला, अंतरिक्ष में जाने का मतलब स्पेस स्टेशन में जाना 300-400 किलोमीटर है ऊँचा, तो रूसी स्पेस स्टेशन पे गए थे भारत के राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में। तो अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय कौन है? राकेश शर्मा उन्नीस सौ चौरासी में। एंड 2017 में की पॉइंट्स में हमने P S L V C सैंतीस की मदद से टोटल 104 सैटेलाइट लॉन्च जो है किए थे। ये अपने आप में इतिहास है, इतना किसी ने नहीं किया। उसके अलावा भुवन पोर्टल और इसरो की वेबसाइट अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे। और ये मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है as of today date, last आज की डेट के हिसाब से 12 अगस्त 2021 को अंतिम बार हमारे इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था G S L V F ten. ये बयासीवीं नंबर की लॉन्चिंग थी। और अंतिम बार जो इसके स्पेसक्राफ्ट भेजा गया था वो भी इसी के द्वारा जी एस एल वी के द्वारा भेजा गया था, एक सौ बारहवें नंबर का E O S zero three था। ओके, उसके अलावा हम जो है वो कहीं दूसरे देशों से भी भिजवा देते हैं अगर हमें कुछ लगता है, जैसे एरिन ये जो है जी एस जी सेट थर्टी ये विदेश की सहायता से भेजा गया था। ओके, सो ये नोट्स हैं, पढ़ें तो पढ़ लेना, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है इनको पढ़ने की। लास्ट में जाते जाते इन सवालों को कर लेना, इनका आंसर दिया हुआ है तो आप कर सकते हैं। चीन की स्पेस एजेंसी का नाम सी एन एस ए जो है वो है, ये ध्यान रख लेना, China's national space agency, Japan वाली का जाक्सा है। तो ये क्वेश्चन आंसर हैं, आप चाहें तो इन्हें कर लेना है और इनके आंसर सबके साथ में लिखे हुए हैं और ज़्यादातर क्वेश्चंस का आप आंसर दे दोगे, निश्चित सी सफल बात है इसमें। ओके, एंड लास्ट में जाते जाते मैं आपको क्या करता हूँ, दो इंपॉर्टेंट वेबसाइट, एक तो है भुवन, एक है इसरो, इन दोनों को दिखाता हूँ ताकि आपको थोड़ी सी तसल्ली मिलेगी। मैं सबसे पहले खोलता हूँ इसरो की website, ISRO dot government dot in. Okay, ये इसरो की वेबसाइट है, ठीक है। इसरो की वेबसाइट में यहाँ मिशन ऑन मार्स के बारे में अगर आपको जानना है तो वो आप जान सकते हैं। नाविक I R N S S के बारे में जानना है तो आप वो जान सकते हैं। नाविक मैंने बताया ना, I R N S S. उसके बाद में एंड यहाँ पे स्पेस साइंस के बारे में आपको जानकारी लेनी है तो जान सकते हैं। हमें क्या देखना है, हमें देखना है कि इसके द्वारा कौन-कौन से स्पेसक्राफ्ट भेजे गए हैं अब तक, कितने स्पेसक्राफ्ट भेजे गए हैं, कौन-कौन से मिशन रहे हैं और कौन-कौन से लॉन्चर्स हैं और क्या-क्या उनके एप्लीकेशन है, बस इतना देखना है। तो मिशंस देखते हैं सबसे पहले। तो मिशंस में यहाँ पे लिखा हुआ है कि उसने मार्स पे एमओएम भेजा है, उसके अलावा एस्ट्रोसेट्स जो हैं वो ट्रेंडिंग में इनके, ओके। एंड मिशंस में इन्होंने लिखा हुआ है टोटल, ये डाटा देखिए, उन्होंने कुल 112 स्पेसक्राफ्ट यानी सैटेलाइट भेजे हैं अब तक और बयासी बार लॉन्च की है इसरो के सहायता से, 12 स्टूडेंट सैटेलाइट्स भेजे हैं और दो बार री एंट्री मिशंस का यूज किया गया है, रीयूजेबल जो होते हैं वो, और टोटल 342 हमने फॉरेन सैटेलाइट्स भी भेज दिए हैं। मैंने अभी बताया ना 104 भेजा गया था 2019 वाले में, तो उसमें 104 में से ज़्यादातर विदेशी थे। ओके, अगर मैं पढ़ना चाहूँ, देखना चाहूँ तो स्टूडेंट सैटेलाइट कौन से भेजे गए थे, तो ये 12 स्टूडेंट सैटेलाइट भेजे गए हैं अब तक। 2019 में 9 में अनुसत भेजा गया था, उसके बाद में 2010 में S two state S two S two D sat भेजा गया था, फिर उसके बाद में 2011 में जुगनू भेजा गया था, आसाराम सेट भेजा गया, स्वयं भेजा गया। स्वयं का तो खुद का पोर्टल भी आपने अगर देखा हो, स्वयं डॉट कॉम खोलना, उसकी वेबसाइट है, उसके द्वारा जो है वो वैसे स्वयं जो है वो टीवी पे चलाने के लिए भेजा गया था। इसके बाद में आ, सत्य बम बैम सेट भेजा गया है, उसके बाद में पिस्टैट प्रथम और कलाम सेट और सतीश धवन सेट भेजा गया 2021 में, और यूनिटी सेट, ये दो ध्यान रख लेना, यूनिटी सेट और सतीश धवन सेट जो भेजा गया है 2021 में ही भेजे गए। ओके, ये तो मैंने दिखा दिया आपको स्टूडेंट वाले। और अगर आप देखना चाहो तो स्पेसक्राफ्ट मैंने अभी थोड़ी देर पहले मैप में भी जो लगाया हुआ था, एक सौ बारहवें नंबर का जो भेजा है हमने जी एस एल वी की सहायता से हमने E O S zero three भेजा है। ओके, अब यहाँ देखें एक सौ छहवें नंबर पे हमने चंद्रयान को भेजा था। किसको भेजा था? एक सौ छह में चंद्रयान को। किसकी सहायता से भेजा था? G S L V mark three के द्वारा भेजा गया था। ओके, चंद्रयान को। और नीचे जाएं हम तो इम्पोर्टेंट मिशंस को देखते हैं। चंद्रयान देख लिया हमने। कार्टोसैट जो होता है वो मैपिंग करने के लिए होता है। ओके ओके, नीचे चलते हैं तो हम पाएंगे I N S, ठीक है, and I R N S H one, इसके एच जो है वो सफल नहीं हो पाया था, यहाँ लिखा होगा लॉन्च अनसक्सेसफुल, यस एच सफल नहीं हो पाया था, सातवां था एक्चुअली में, ये सफल नहीं हुआ तो फिर हमने एच की जगह फिर आई भेजा, ये वाला आई, और इसलिए मैंने बोला 12 अप्रैल दो हज़ार आठ अठारह को सात सैटेलाइट जो हैं वो I R N S वाले हो गए। ओके, उसके बाद में कार्टोसैट सीरीज चल रही है एंड जी सेट सीरीज हमारी चल रही है। जी सेट में जो है उन्नीस सैटेलाइट भेज चुके हैं। जी सेट सीरीज जो है वो साउथ एशिया सैटेलाइट के रूप में जो है हमने भेजा था, मैंने बताया था जी सेट जिसे मोदी जी ने जो सार्क देश हैं उनके लिए समर्पित किया था। Relied by India. The primary objective of GSAT to provide various communication application in Ku band, K U band with coverage over South Asian countries, यानी सार्क कंट्रीज के लिए भेजा था। तो ये भी ध्यान रख लेना। जी सेट नाइन दो हज़ार सत्रह में भेजा गया था, ये कम्युनिकेशन के लिए भेजा गया था और सार्क देशों के लिए जो समर्पित किया गया था, एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है, सार्क देशों के लिए जो समर्पित किया गया था वो जी सेट नाइन था। ओके, एंड नीचे जाएंगे तो आप देखेंगे इधर की साइड में Mars orbiter spacecraft M O M दो हज़ार तेरह में भेजा गया था, P S L V C पच्चीस की मदद से भेजा गया था। ओके, तो ये आप देख सकते हैं। और अगर नीचे नीचे पहला हम देखें तो आर्यभट्ट हमने सबसे पहले भेजा था, और ये कहाँ से भेजा था, एक्सपेरिमेंटल रूप में भेजा था, बस चेक किया था, इसका कोई ऑब्जेक्ट नहीं था, लेकिन एक्सपेरिमेंटल रूप में भेजा था, और ये रूस की सहायता से भेजा गया था। उसके बाद में भास्कर भेजा हमने, फिर रोहिणी भेजा, और सबसे बड़ी बात कि रोहिणी जो भेजा हमने वो S L V three India के सेटेलाइट, इंडिया के लॉन्चिंग के व्हीकल की मदद से भेजा था। ओके, अगर हम दोबारा से बैक जाएं और लॉन्च मिशंस पे देखें तो लॉन्च मिशंस में पहले नंबर पे रोहिणी ही आएगा मेरे हिसाब से, एस एल वी थ्री वाला, ये देखिए आप, और इसके द्वारा रोहिणी भेजा गया था। तो ये लॉन्च मिशन, आजकल इंडिया जो है वो अपने ज़्यादातर सेटेलाइट खुद ही भेज लेता है अपने काम के लिए। ओके, लास्ट वाला जो है वो G S L V F ten है, जो बारह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को भेजा गया था। That's it. ये P S L V C सैंतालीस के द्वारा कार्टोसेट भेजा गया था, G S L V mark three के द्वारा चंद्रयान भेजा गया था। ये आप देख सकते हैं सारी चीज़ें। ये वेबसाइट काफ़ी अच्छी है, बहुत प्यारी है वेबसाइट। ओके, एंड इसके अलावा एप्लीकेशंस अगर देखें तो मैंने बताया कि एप्लीकेशन जो होते हैं वो या तो अर्थ का ऑब्जर्वेशन करने के लिए, या सैटेलाइट कम्युनिकेशन करने के लिए, या डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए। अगर मैं अर्थ ऑब्जर्वेशन का करूं तो अर्थ के बारे में, हमारी कृषि के बारे में, मिट्टी के बारे में जानकारी लेने के लिए ऊपर से सुदूर संवेदी वो लगे हुए हैं। रिन्यूएबल ऊर्जा की क्या-क्या संभावनाएं, ये पता लगाने के लिए ये सब किया जाता है। फॉरेस्ट में क्या चल रहा है, एनवायरनमेंट में क्या चेंज हो रहे हैं, ये सब पता लगाने के लिए। जियोलॉजी और जियोमॉर्फोलॉजी में सरकार की सहायता बहुत करते हैं ये, ठीक है। वाटर रिसोर्स है, जल संसाधन का पता लगाने के लिए, अर्बन डेवलपमेंट, शहरी विकास करने के लिए, ग्रामीण विकास करने के लिए, क्योंकि मैपिंग उपलब्ध कराना बड़ी बात होती है। पुराने समय पे क्या होता था, पटवारी अपना वो बनाता था और उसमें भी मैप अपने हाथों से बना के रखता था कि ये इसका खेत है इस तरीके से। अब उस तरीके का नहीं रहा, अब पूरा मैपिंग कर दिया गया, हर खेत की हर मेड़ को प्रॉपर वे में कर दिया गया। ओशियन साइंस, समुद्र के बारे में अध्ययन करने के लिए, लैंड रिसोर्सेज, हमारी पृथ्वी पे जो रिसोर्स है उनका अध्ययन करने के लिए, वेदर के बारे में जानकारी रखने के लिए, ठीक है। और जो नेशनल मीट आउटकम्स है उनकी जानकारी अगर देखनी है तो यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगी। ओके, उसके अलावा सैटेलाइट कम्युनिकेशन आपको करना है तो ये पूरी जानकारी दे रखी है। सैटेलाइट कम्युनिकेशन के एप्लीकेशन क्या हैं, या तो टेली कम्युनिकेशन कर लीजिए, मेडिसिन प्रोवाइड करा दीजिए, दूर दूर शिक्षा प्रोवाइड करा दीजिए, मोबाइल सैटेलाइट सर्विस प्रोवाइड करा दीजिए, दूर नेटवर्किंग प्रोवाइड करा दीजिए। ये अपनी वेबसाइट हो गई इसरो। अब मैं चलता हूँ भुवन की वेबसाइट पे। Okay, let me go to Bhuvan website, जो आप, आ, जो आप गूगल मैप यूज करते हैं सेम उसी तरीके से भुवन की वेबसाइट भी है। ओके, दो तरीके के यूज बताए थे मैंने, आपको पता ही होगा। एक तो होता है सभी लोग यूज कर सकते हैं स्टैंडर्ड पर्पज के लिए, एक होता है रेस्ट्रिक्टेड पर्पज के लिए जैसे सिर्फ सेना यूज कर सकती है। तो इसके urban development, rural development, tourism, e governance, बहुत सारी चीज़ों में, फॉरेस्ट्री, वाटर, इन सब में यूज है। मैं भुवन टू डी में आपको लेके चलता हूँ, ठीक है। ये खुल गया आपका मैप।
ये आईआरएनएस के द्वारा बनाया गया है और इसके छः रीजनल सेंटर मैंने बताए थे ना, वही डाटा ये है। सैटेलाइट पे चल जाता हूँ, ये भी भुवन के द्वारा, ये जीपीएस या यूएसए वाला जो है उसकी हेल्प से नहीं है, ये इंडिया वाले हेल्प से बनाया गया। मान लीजिए मैं आपको ले जाता हूँ अपने जयपुर वाले क्षेत्र में, ओके, यहाँ पे चलते हैं सांवर के पास में। तो ये सांवर झील जो दिख रही है ना, ये अमेरिका की सहायता नहीं है, ये इंडिया का मैप है प्रॉपरली, बहुत अच्छे तरीका है। हो सकता है आने वाले टाइम पे हम इसका मोनेटाइजेशन करवा दें, तो आने वाले टाइम पे हो सकता है कि आपके मोबाइल में भुवन का ऐप मिलेगा और आप भुवन की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह जाएं। लेकिन अभी उतना डेवलप नहीं हुआ है, मैपिंग तो हो गई है, लेकिन उसके लिए आगे जो सॉफ्टवेयर डेवलप करना होता है कि किस तरीके से डायरेक्शन वगैरह देनी है, वो इसमें आप देखेंगे ना तो एक एक जो गांव है उसकी प्रॉपर लोकेशन, उसका नाम, तहसील का नाम, सब कुछ आपको मिल जाएगा। हर गांव का नाम देखिए आप, एक एक गांव का नाम यहाँ पे दे रखा है, स्टेट हाईवे दे रखा है या गांव का नाम दे रखा है, हर गांव का नाम। और देखिए ये किस तरीके से दिख रहा है, ये पूरा है, ये पूरा आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये जो है वो टोटल कितने मीटर, 50 मीटर तक की रेंज में आपको दे रहा है, और रेस्ट्रिक्टेड पर्पज में ये बिल्कुल 1 मीटर 2 मीटर तक पहुंच जाता है। अब ये गांव पूरा दिख रहा है, तो ये भुवन है, आप यूज करें, बहुत अच्छा है ये। मतलब आप सोच के देखिए इंडिया कितना आगे पहुंच चुका है और कितना अच्छे तरीके से डेवलप हो चुका है, ओके। तो ये हमारे दो वेबसाइट मैंने आपके लिए बताई, आप खुद से भी इन्हें चेक करना चाहें तो खुद चेक कर सकते हैं, इसरो एंड जो अपना भुवन है। और अगर आपको अपना सैटेलाइट अगर भेजना है, आप सैटेलाइट बनाइए और एंट्रिक्स से संपर्क कीजिए, ओके। एंट्रिक्स, एंट्रिक्स, एंट्रिक्स की वेबसाइट भी होगी मेरे हिसाब से, एंट्रिक्स, एंट्रिक्स से संपर्क कीजिए और ये रही एंट्रिक्स वेबसाइट, ठीक है। इनसे बोलिए कि मुझे अपना सैटेलाइट स्पेस में भेजना है, तो ये आपके लिए बता देंगे कि किस तरीके से कितना पेमेंट करना होगा। और ये लॉन्च सर्विसेज इन्होंने दे रखी हैं, ये आपको पैसा बता देंगे वजन के हिसाब से। काफ़ी महंगा होता हुआ, इतना आसान नहीं है। देखो ये सबसे इम्पोर्टेंट मैं बता रहा था, आ, ये 104 सैटेलाइट भेजे गए थे ना, वो वाली वीडियो आप देख लीजिए एक बार जाते जाते। लिस्ट ऑफ, अच्छा ये उन्होंने लिस्ट डाली हुई है कि कौन कौन से सैटेलाइट जो है वो भेजे गए हैं, या ये वीडियो है पूरी। ओके let me show. ये सैटेलाइट में अलग अलग जो सैटेलाइट्स को छोड़ता जा रहा है वो देखिए किस तरीके से छोड़ दिया। ये सैटेलाइट इतनी दूरी पे छोड़ना था, छोड़ दिया। 104 छोड़े हैं, कितनी बड़ी बात है। कस्टमर सैटेलाइट सेपरेशंस, ये इसको अलग स्पेस पे छोड़ दिया, अब वो खुल जाएगा और पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाने लग जाएगा। ये अलग अलग 104 सैटेलाइट छोड़ना ये कितना बड़ी बात होती है, पूरे विश्व में रिकॉर्ड बनाया गया है इस तरीके से। और यहाँ पे इसका लॉन्चिंग हुई थी, ओके, 104 सैटेलाइट जो छोड़े गए थे 2019 में आपके छोड़े गए थे। तो ये आप देखिए ये लॉन्चिंग हो रही है इसकी, प्री लॉन्चिंग से पहले का फ़ोटो है और शायद इन्होंने लॉन्चिंग का भी डाला हो I think. ये सैटेलाइट्स हैं, उसमें अंदर बहुत सारे सैटेलाइट्स जमे हुए हैं, तो इन्हें छोड़ता जाता है वो। सो I think हमने स्पेस साइंस से रिलेटेड सब कुछ कवर कर लिया है। अगर इससे बाहर कुछ आता है तो शायद ही किसी विद्यार्थी को वो पता होगा। आप ये मान के चलिए स्पेस साइंस में बहुत बड़ा जो है वो नॉलेज गेन कर चुके हैं। अब शायद आप स्पेस से रिलेटेड सारी चीज़ों पे किसी दूसरे को ज्ञान दे सकते हैं। प्रौद्योगिकी क्या है ये पढ़ा, विश्व में प्रौद्योगिकी की शुरुआत हमने देखी यूएसए और रूस में जो युद्ध हो रहा था उसमें फिर स्पुतनिक भेजा, फिर उसके बाद में आप उसके बाद में रूस ने, रूस के बाद में नासा बनी, नासा ने भी अपना भेजना शुरू किया। फिर मानव को भेजा गया, यूरी गागरिन पहला मानव अंतरिक्ष में गया। उसके बाद में नासा ने डायरेक्ट चंद्रमा पे भेज दिया। फिर इसके उपयोग देखे, उपयोग अच्छी तरीके से ये वाली लिस्ट जो मैंने बताई हुई है ना, ये वाली याद कर लेना कैसे भी करके, ठीक है। ये मेंस के लिए, प्री के लिए तो नहीं पूछेगा, प्री के लिए तो सारी जगह उपयोग है इसका, ये ध्यान रखना। भारत में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की पूरी कहानी देखी हमने, उन्नीस सौ बासठ का देखा, इसको इसके बाद उन्नीस सौ उनहत्तर का इसरो देखा, उसके बाद में उन्नीस सौ बहत्तर के दो विभाग देखे, अंतरिक्ष विभाग देखा और अंतरिक्ष के लिए आयोग बनाया गया, तो अंतरिक्ष विभाग के अंदर इसरो को दे दिया। फिर इसमें सारे अधीन संस्थान देखे, संस्थानों में भी डिवाइड कर दिया, एक जो सैटेलाइट बनाएंगे, एक जो रॉकेट बनाएंगे, एक जो लॉन्च करने के लिए ज़रूरी है, एक ऊपर से आने वाले डाटा के लिए ज़रूरी है। इसरो की पूरी कहानी देखी, प्रमुख अभियान देख लिए, चंद्रयान, चंद्रयान वन टू, उसके बाद में आदित्य, मंगलयान, ये सारे कहानी हमने देख ली। रॉकेट मिसाइल में अंतर देख लिया, कक्षाएं हमने देख ली। ओके, कक्षाओं में हमने बोला नीचे की साइड में एल ई ओ सबसे नीचे तीन सौ से लेके दो हज़ार तक का, उसके बाद में एम ई ओ और उसके बाद में जी ई ओ। फिर मैंने जियो स्टेशनरी और सिंक्रोनस में बता दिया था कि अगर ये भूमध्य रेखा पे और जो स्पीड पृथ्वी की स्पीड के आधार पे चल रहा है तो वो है, और अगर वो थोड़ा सा टिल्टेड है तो वो जियो सिंक्रोनस है। ओके, फिर हमने प्रणोदक देखे, ठोस द्रव, क्रायोजेनिक, क्रायोजेनिक जो है वो इंडिया ने डेवलप कर लिया है। लॉन्च व्हीकल ये देख लिया हमने, S L V, S L V, P S L V, G S L V, relaunch vehicle ये हमने देख लिया। और सैटेलाइट के प्रकार देखे, या तो हम सुदूर संवेदी यानी सेंसिंग के लिए, या कम्युनिकेशन के लिए, या नौवहन के लिए, या अंतरिक्ष मिशन के लिए भेजते हैं। तो इस तरीके से अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी कंप्लीट हो चुकी है। इसमें से आपके प्री एग्जाम में दो तीन सवाल पक्के हैं और मेंस एग्जाम में आप इसमें से दस से पंद्रह नंबर लिख सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।